मेष राशि के, के विषय में बात करेंगे। मेष राशि का स्वामी मंगल होता है। मेष राशि जो अग्नि तत्व की राशि है, ये हमने कल देखी थी सबने। मेष राशि चर राशि है और चर राशि है और ये विषम राशि है। विषम राशि मतलब ऑड नंबर की राशि, विषम राशि है। वर्ण इसका क्षेत्रीय वर्ण होता है मेष राशि का। मेष राशि की दिशा पूर्व दिशा होती है, रात्रि बड़ी राशि होती है। इसका स्थान जंगल में होता है, जंगल से रिलेट की जाती है। ये राशि पाप राशि होती है क्योंकि ये आक्रामक राशि होती है, मंगल की राशि होती है, लाल रंग होता है और इसका रजोगुण की राशि होती है। ये इसका चिन्ह जो होता है एक मेंढा के समान इसका चिन्ह होता है। चिन्ह आपको मैं दिखा दूंगा बाद में। चिन्ह इसका मेंढा के समान का चिन्ह होता है। इसका जो अंग होता है, सिर का अंग जो होता है वो मेष राशि को रिलेट करता है। मेष राशि के लगन के जातक का जो शरीर होता है वो मध्यम कद का होता है। इनका शरीर पतला होता है, रंग गुलाबी जैसा रंग होता है इनका होते हुए भी ये थोड़े से गोरिया गो, गोरे से उस पे होते हैं, गोरिमा पे होते हैं। इनकी गर्दन लंबी होती है, विकसित हड्डियां होती हैं और घनी भौहें जो होती है, जो आईब्रो जिसको बोलते हैं, घनी होती हैं। आंखों का रंग भूरा होता है, का, बाल काले रंग के होते हैं। ये जातक बहुत साहसी होते हैं, बड़ गुस्से वाले होते हैं। ये बहुत महत्वाकांक्षी लोग होते हैं। मेष लगन के लोग, मेष लगन पे अगर पाप प्रभाव होता है, पाप प्रभाव का मतलब ये होता है, अभी हमने किया नहीं है तो अभी करेंगे आगे समझ में आएगा। पाप प्रभाव का मतलब होता है जब लगन पे या तो पाप, किसी पाप प्लैनेट की दृष्टि आ रही हो, या लगन के बाद पाप प्लैनेट बैठा हो, या लगन पाप कतरी हो, तो पाप प्रभाव होता है। तो जातक बहुत उतावला, जातक जल्दबाज और गुस्से वाला होता है। लगन में शुभ ग्रहों का प्रभाव तो जातक बहुत आत्मविश्वास, आत्मविश्वासी होता है, इसमें बहुत कॉन्फिडेंस लेवल होता है और हिम्मत वाला होता है। उसके उद्देश्य हमेशा बड़े लक्ष्य को प्राप्त करने के होते हैं और जातक बहुत उदार दिल वाला होता है। अगर लगन, इस लगन के जो लोग जातक होते हैं, ये काम शुरू से लेकर अंत तक अपने तरीके से करना चाहते हैं, जैसा वो चाहते हैं वैसा ही करना चाहते हैं। इसमें किसी की दखल अंदाज जनरली ये लोग पसंद नहीं करते। ये लोग चाहते हैं कि हमारे तरीके से काम हो, जैसा हम चाह रहे हैं वैसा काम हो। इस लगन के जातक के निर्णय लेने की क्षमता बहुत अधिक होती है। ये समझौता करना पसंद नहीं करते, अनकॉम्प्रोमाइजिंग इनका एटीट्यूड होता है। अपनी बात पे अड़िग रहते हैं, अपनी बात से जल्दी से विचलित नहीं होते ऐसे लोग। ऐसे लोग हटीले किस्म के लोग भी हो जाते हैं। अगर पाप प्रभाव होता है, अगर नेगेटिव इंपैक्ट आता है तो ठीक है। मेष लगन के जो जातक होते हैं वो निर्णय लेने की क्षमता बहुत होती है इनमें, और निर्णय ये अपनी मर्जी से लेते हैं, अपने हिसाब से लेते हैं। दूसरे का दखलंदाज इसमें जनरली ये लोग पसंद नहीं करते, इनको समझौता करना पसंद नहीं होता। इस लगन के जो जातक होते हैं वो परिवर्तन को जल्दी से स्वीकार नहीं करते, ये परिवर्तन जल्दी जल्दी परिवर्तन नहीं करना चाहते। ऐसे लोग अपनी इच्छा से काम करते हैं, अपनी इच्छा को पूरा करने के लिए काम करते हैं। इनमें गुस्सा बहुत होता है। ऐसे लोगों पे के जातक पे अगर लगन में पाप प्रभाव पड़ जाता है तो ये जातक झगड़ालू हो जाते हैं, जिद्दी हो जाते हैं, अपनी मनमर्जी करते हैं और आशावादी हो जाते हैं। ज़रूरत से ज़्यादा आशीर्वादी आशावादी होते हैं और किसी काम को अंदर जोखिम उठाने से नहीं डरते। ये लोग जोखिम लेने में हिचकिचाते नहीं है। चर लगन के होने के कारण ऐसे लोग लोगों को, लोग इनको सोच समझ कर काम करना चाहिए, क्योंकि ये लोगों का जो चर लगन का होता है तो जल्दी से विचलित अगर बातों पे हो जाते हैं, अगर पाप प्रभाव होता है जल्दी विचलित हो जाते हैं तो इनके डिसीज़न जो है गलत हो जाते हैं। प्लस ये लोग आ, दो बातों पे मतलब it's like they right decisions को लेने की क्षमता इनकी घट जाती है अगर लगन पे पाप प्रभाव होता है। तो इनके अंदर परिवर्तन होने की क्षमता बढ़ जाती है अगर इन पे पाप प्रभाव लगन पे होता है तो डिसीज़न गलत होने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। बट वहीं पे अगर ये लगन स्ट्रांग होता है, बली होता है, शुभ प्रभाव होता है, तो ऐसे जातकों का जो जो इम्पैक्ट होता है, जो डिसीजंस होते हैं बड़े स्ट्रांग होते हैं। ऐसे जातक अपने अच्छे डिसीजंस की वजह से लंबे बड़े कार्य करते हैं, छोटे कार्य नहीं करते। ऐसे लोग ऐसे इस लगन के जो जातक होते हैं वो विपरीत लिंग के लोगों में आकर्षित होते हैं, प्लस प्रभावशाली होते हैं। सिंह लगन के लोग थोड़े से ईर्ष्यालु प्रवृत्ति के भी होते हैं। अगर इनके लगन में पाप प्रभाव होगा तो ईर्ष्यालु प्रवृत्ति के भी होंगे। इन लोगों में हिम्मत बहुत होती है, तो ये लोग ऐसे कार्य बहुत अच्छे से करते हैं जिसके अंदर हिम्मत की बहुत ज़रूरत होती है, जैसे पुलिस अधिकारी या आर्म फोर्सेस के अंदर जॉब या ऑपरेशंस, जैसे हॉस्पिटल के अंदर ऑपरेशन सर्जन्स अच्छे होते हैं, केमिस्ट, मैकेनिक, इंजीनियर्स की अच्छी भूमिका निभाते हैं। ऐसे लोग घर के मुख्य मामलों के अंदर अपनी दखलंदाजी रखते हैं, अपने मुख्य मामलों में अपने आप को शामिल करते हैं और अपने विश्वास, अपने आत्मविश्वास से अपने डिसीजंस को लेने में सक्षम होते हैं, बदलते नहीं हैं, अपने डिसीजन पे अडिग रहते हैं। ये लोग अपनी निंदा करना पसंद नहीं कर, अपनी निंदा सुनना या करवाना पसंद नहीं करते। इनको अपनी आ, अपनी गुड अच्छी अच्छाइयाँ इनको बहुत पसंद होती हैं। अब दूसरा आदमी इनके विषय में अच्छा बोले तो इनको बहुत ज्यादा पसंद होता है। आमतौर पे जब को होता है, लेकिन इन लोगों को इंटेंशनली पसंद होता है कि दूसरा आदमी इनके विषय में अच्छी बात करे, अच्छा बोले और निंदा इनके विषय में नहीं करे। ये लोग बहुत फुर्तीले होते हैं, तेजी से और फुर्ती से काम समझते हैं, साहस बहुत होता है इनमें, अच्छे बुरे काम दोनों काम साहस से करते हैं और अपनी साहस की वजह से लोग सफलता भी प्रदान होती है इनको। ऐसे मेष लगन के लोग जनरली बीमार नहीं पड़ते, लेकिन इनको चोट पीट जल्दी जल्दी लगती रहती है और वो चोट पीट इनकी ठीक भी होती है। मंगल की राशि होने के कारण, <clears throat> फुर्ती अधिक होने के कारण इनको चोट पीट लग जाती है, लेकिन वो ठीक हो जाती है कि मंगल जल्दी से रिकवरी कर जाता है तो इनको ठीक हो जाती है। ये लोग अनुशासन प्रिय होते हैं, इन इन डिसिप्लिन इनको पसंद नहीं होता, डिसिप्लिन में रहना, डिसिप्लिन में चलना पसंद करते हैं।
जब कोई लोग इनकी आलोचना करते हैं तो इनको आलोचना करने वाले लोग इनको सहन नहीं होते और उनसे इनकी लड़ाई झगड़ा जनरली होने की संभावना बढ़ जाती है। ये लोग अपने शत्रुओं को भी जल्दी से सहन नहीं कर पाते और उनसे भी लड़ाई झगड़ा जल्दी हो जाता है। अगर मेष लगन के लोगों के राशि में पाप प्रभाव होता है तो पाप प्रभाव के होने के कारण ऐसे लोग अपने को जल्दी से किसी वाद विवाद में उलझा लेते हैं। यहीं पे अगर मेष लगन के लोगों पे अगर शुभ प्रभाव होता है तो ऐसे लोग किसी झगड़े को सुलझा लेते हैं। ये दोनों में फर्क आ जाता है थोड़ा सा।